नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Mithun Rashi Oct Nov Dec, ये तीन महीना आपकी लाइफ में क्या कुछ बड़ा बदलाव लाएगा, आज हम यही जानेंगे विस्तार से। वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। पहले समझते हैं ग्रहों की स्थिति क्या कह रहा है। देखिए, सत्रह अक्टूबर तक सूर्य कन्या राशि में रहेंगे, तो आप मिथुन राशि वालों आपके चतुर्थ भाव में रहेंगे और केतु यहाँ पर पहले से है, तो सूर्य का गोचर आपके लिए यहाँ पर देखिए कुछ निगेटिव हो सकता है, क्योंकि केतु के साथ सूर्य भी आ रहे हैं तो ग्रहण योग बनेगा। अब सूर्य चतुर्थ भाव पर होंगे, केतु यहाँ पहले से हैं, मन में थोड़ी अशांति हो सकती है। तो यहाँ पर देखिए, आप कोई भी काम करते हैं अपना बेस्ट देने का प्रयास करें, मानसिक अशांति से बाहर निकलने के लिए ध्यान करें, प्राणायाम करें। और चतुर्थ भाव पर केतु के रहने से, चूंकि सूर्य का प्रकाश भी यहाँ पे है, तो ऐसे में सूर्य जब केतु का साथ पाएंगे तब थोड़ी अशांति देंगे मन में, लाइफ में। ग्रहण योग बन रहा है ना, तो कुछ बातों का ध्यान रखना है। जैसे प्रॉपर्टी से जुड़ा कोई नया कार्य इसमें शुरू मत करें तेरह अक्टूबर के पहले या सोलह अक्टूबर के पहले तक, यहाँ पर खासकर तेरह तारीख के पहले तक। तो कोई भी अगर मकान वाहन खरीदना चाहते हैं तो अभी रुक जाइए, यह टाइम आपको सोच समझ कर निर्णय लेने का है, नहीं तो नुकसान होगा प्रॉपर्टी के मामलों में खासकर। और माँ के लिए भी बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि माँ का ही भाव है चतुर्थ भाव, तो ऐसे में माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, उनका खूब ध्यान रखें। और इन तमाम मुश्किलों को दूर करते हुए देवगुरु बृहस्पति आपका यहाँ पर साथ नहीं छोड़ेंगे, बल्कि देवगुरु बृहस्पति की कृपा बरसेगी। क्योंकि सत्रह अक्टूबर तक का जो वक्त है, हालांकि नौ अक्टूबर को ही देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव आपके ऊपर कुछ खास होगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में आ जाते हैं और इनका यह प्रभाव रहेगा नौ अक्टूबर से चार फरवरी तक। अब ये जो वक्त है ना, देवगुरु बृहस्पति आपके बारहवें घर में बैठे हैं और यहाँ पर ये जो अवस्था है अच्छा हो गया, क्योंकि बारहवें घर पे हैं और एक घर पीछे भी, अर्थात इनकम की दृष्टिकोण से बहुत अच्छा निकल कर आएंगे, क्योंकि इनकम के रास्ते खुलेंगे, अलग-अलग क्षेत्र से धन आएगा, तो बड़ा धन लाभ चाहते हैं तो देवगुरु बृहस्पति जो कि बारहवें घर में अभी चल रहे हैं, आपके लिए करियर के भी स्वामी हैं, आपके ऊपर प्रभाव भी लाभ का ही रहेगा, आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा। अब समाज में अगर आपको लगता है भीड़ से, भीड़ में कहीं खो गए हैं, नहीं जुड़ पाते हैं लोगों से, तो यहाँ पर देखिए देवगुरु बृहस्पति आपके करियर में एक नई जान डालेंगे, उम्मीद देंगे। और तीन ग्रह की तीन स्थानों की दसम, द्वितीय, एकादश, तो तीसरा, द्वादश भाव अर्थात इस टाइम करियर के मामलों में परिवर्तन करना चाहें तो दसवें स्थान से द्वादश पर, यहाँ पर क्या होगा ना, दस अक्टूबर से यदि आप स्थानांतरण चाहते हैं तो यहाँ पर स्थिति बन सकती है। विदेश में रहते हैं, देवगुरु बृहस्पति बारहवें घर से दसम भाव को देखेंगे तो विदेश में यदि आप अगर विदेश जाना चाहते हैं तो योग बनता है, विदेश से घर आना चाहते हैं तो आ सकते हैं, करियर में परिवर्तन होता दिखेगा। लेकिन यहाँ पर करियर के मामलों में इनकम भी अच्छा रहेगा और देवगुरु बृहस्पति का वक्री होना दिसंबर के अंत तक प्रभाव हालांकि चार फरवरी 2025 तक रहेगा, लेकिन अनुकूल रहेगा। महत्वपूर्ण संयोग है आपके लिए। जो शनिदेव हैं न्यायाधीश ग्रह, वो भी वक्री चल रहे हैं पंद्रह नवंबर तक। शनिदेव हमेशा की तरह आपके नवम घर में है और यहाँ पर भाग्य उन्नति में जो बाधाएं चल रही थी, जो आपके रिश्ते सही नहीं थे आपके सीनियर के साथ, किसी का सपोर्ट नहीं मिल पा रहा था, पिता से दूरियां थी, तो वक्री शनि के कारण ऐसी चीजें हो रही थी। तो ये चीजें अब आपकी समाप्त होगी, एक मजबूती देगा रिश्तों में, सबसे संपर्क बढ़िया होगा, शुभ फल मिलेगी, सफलताएं मिलेंगी सीनियर का सपोर्ट से। और शनिदेव यहाँ पर देखिए जीवन में बदलाव लाएंगे, करियर में बदलाव लाएंगे, भाग्य में उन्नति के रास्ते खोलेंगे और शनिदेव सदैव आपके लिए योग कारक भी हैं। तो ऐसे में आप शनि का जो मंत्र है ओम शं शनैश्चराय नमः, इसका जप कर सकते हैं तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। और देखिए सबसे अच्छी बात ये होगी कि शनिदेव धीरे-धीरे परिणाम देते हैं, इसलिए ये गोचर भी अनुकूल है, लेकिन आपके लिए धीरे-धीरे परिणाम देंगे। तो आप के अगर हम राहु की बात करें तो राहु आपके दसम भाव पर, करियर के भाव पर, राहु के अंदर एक भूख होती है, लालच होता है, तड़प होती है, तो भूख और तड़प है तो इसमें करियर के मामलों में आप एकदम से नेक्स्ट लेवल तक जाएंगे, खूब मेहनत करेंगे, इतना मेहनत करेंगे, इतना कर्म करेंगे कि आपको लगेगा दुनिया को जैसे मुट्ठी में ही कर लें। तो करियर के मामलों में, कर्म के मामलों में आप प्रगति पर हैं और जो आपके अंदर एक इच्छा शक्ति है ना, वही आपको तरक्की की तरफ ले जाएगा। हालांकि ये जुनून आपके लिए मई 2025 तक रहेगा और सफलता भी प्राप्ति इसमें होगी। राहु का दसम भाव पर होना सफलता के लिए बहुत अच्छा है। पच्चीस, दो हज़ार पच्चीस तक आपके लिए समय अनुकूल है, मई 2025 तक, तो यहाँ पर ये चीज़ें बढ़िया हैं। लेकिन भय भ्रम करियर को लेकर भी राहु देते हैं, तो इन भय से आपको बचना होगा और राहु को जीतना है। ओम राम राहवे नमः का जप करें या फिर रोज दो तुलसी का पत्ता उसको आप मसल कर और पानी के सहारे निगल लें, तो भी राहु आपके कंट्रोल में रहता है, राहु शुभ फल देता है। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।